इस बार का सावन पांच सोम्वार वाला रहेगा, इसमें अने को सुभ योग बन रहे हैं। पंडीत घंशाम सर्मा ने बताये कि सोम्वार का अर्थ चंदर्मा से होता है। और चंदर्मा बगवां सियु को अधिक प्रिय है जिने वह मस्तक पर धारन करते हैं। इसलिए बगवान सीव को सौमवार का दिन अधिक प्रिय होता है। जोतिस के अनुरसार जब सनत कुमार ने महादेव से उन्हें स्रावण महिना प्रिय होने का करण पुछा। तो बगवान सीव ने बताया कि जब देवी सती ने अपने पिता दक्ष के घर में योग सकती से सरीर को त्याग दिया था। उससे पहले देवी सती ने महादेव को हर जनम में अपने पती के रुप में पाने का प्रण किया था। अपने दूसरे जनम में देवी सती ने पार्वती के नाम से राजा हिमाचल और रानी मेना के घर में पुत्री के रूप में जनम लिया। पार्वती ने युवावस्ता के स्रावन महीने में निराहर रहकर कठोर वरत किया था। और सावन का जो मईना है इसमें हर सम्वार बाबा भुलेनाद के मंदिरों में बक्तों की बड़ी तादाद लगी रहती है क्योंकि बाबा भुलेनादत सभी भक्तों की मुराद भक्ति के साथ में बगवां सिव का गुर्दान करते हैं सिवलिंग पर दू चडाने घी चडाने भालने से वनुष्य सारीरल रूप से मानोसिक रूप से बहुत शक्षम होता है शुद्रण बनता है इसलिए बगवां सिव का बड़ा ही महत्विव है हर हट महार्य वह झाल झाल